Hello guys, how are you? मैं अगता हूँ मेरे पास कितने सारे लोगों ने comment के वैटे कि भाई आप car mechanic के बारे में भी कुछ बताओ कि अगर Mumbai में as a car mechanic हमको काम करना हो तो हम कैसे कर सकते हैं, कितने salary मिल जाती है हमको कैसे हमको job असानी से मिल सकते हैं अगर आम मुंबई में किसी को जानते नहीं है, कोई हमारा contact नहीं है, मैं अगता हुआ कई लोग ने जो course हैं, वो complete कर चुके हैं, कई लोग ऐसे भी हैं, तो आप मुंबई में कर सकते वाज़ा कार मेकनिक, और कई लोग काम सीखे भी हुए हैं, तो ही पूछ रहते हैं, अगर हम काम करते हैं मुंबई में अभी की टाइम पे, तो हमको कितनी सेल्डी मिल जाती है, देखो, एक काम आप जरूर करना कार मेकनिक में, आप experience ले लेना कहीं ना कहीं, जहां से भी आपने काम सीखा हुआ है, experience आपका अच्छा रहेगा, तो सेल्डी आपके अच्छी मिलेगी, मुंबई में डिमांड तो है कार मेकनिक की, बट experience वालों को यह दिकतर लेते हैं, ठीक है, यह चीज़े आप जरूर ध्यान देना, experience ले लेना, कार मेकनिक के अगर हम सेल्डी की बात करें, तो अगर आप फ्रेसर हो, आपने अभी कहीं भी काम नें किया है, तो आपको 12,500 से लेकर के 15,000 के बीच में मिल जाता है, ठीक है, अगर आपको experience हो जाता है, वन से टू येर का, तो कई जगवा पर लोग 20-25,000 रुपे वे, जो लोगो 5-6 सल का अच्छा कासा जो लगजरी कार मेकनिक्स होते हैं, उनको 35-40,000 रुपे जभी मन्तली मिलते हैं, और कांटेक्ट लेवल भी काम करते हैं, तो वो अलग पैसा होता है, ठीक है, यह भी चीज़ आप कर सकतो, तो अपलाई करने का एक दो तरीका है, कि अगर कर सकतो, अच्छी वेबसाइट्स हैं, कोई फ्रॉड ने होगा, आप लोग साथ, कार मेकनिक की अच्छी डिमांड है मुंबई में, ठीक है, आपको अपलाई करने के लिए, आपको कॉंटेक्ट डीटेल सारी मिल जाती है, अचार का नंबर मिल जाता है, एडरेस मिल जाता ह सारी कॉंटेक्ट डीटेल आपको मिल जाता है, कंपनी के थुरू भी कार मेकनिक वर्क होते हैं, तो अब अच्छी कंपनी डिस टाटा हो गया, और टाटा मोटर्स में आपको काम मिल जाते हैं, ठीक है, इंडीड और लिंक्डिन का कोई प्रोमोशन नहीं करो, अच्छी वे प्रोम नहीं होगी, तो बैब आच्छी पूस्ता हो, कोड़ कमेंट करो बार लें,